Welcome दोस्तों, आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। फ्रेंड, आज हम आपको एक ऐसी अद्भुत जड़ी बूटी से अवगत कराने जा रहा हूं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमारे शरीर से कई सारे खतरनाक रोगों को बहुत ही आसानी से ठीक करता है। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो, यह अद्भुत जड़ी बूटी, यह अद्भुत औषधि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए। यह पूरे भारत में पाया जाता है। यह नदी नालों के किनारे, पोखरों के किनारे, ज़्यादातर जली वाले स्थान पर, जल के जहाँ जल का स्रोत रहता है उसके आसपास ही यह पौधा ज़्यादातर उगता है। और यह दोस्तों ध्यान से देख लो और पहचान लो, इस अद्भुत जड़ी बूटी का नाम है दोस्तों nirui. यह nirui ka paudha है, ध्यान से देख लो और पहचान लो। इसे आपने कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा। जहाँ जल स्तर रहता है वहाँ पर यह आसपास ज़रूर उगा रहता है। तो चलिए आज हम आपको इस nirui के चमत्कारी फ़ायदे के बारे में आपको बताता हूँ। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों यह पीलिया के रोगी, जो पीलिया के रोगी हैं, पीलिया के रोगियों के लिए यह nirui अमृत के समान है। nirui पीलिया को बहुत ही आसानी से जड़ से ख़त्म करने की दवा है। पीलिया होने के बाद पूरा बदन, पूरा शरीर पीला पड़ जाता है, आंखें तक पीली हो जाती हैं। यहाँ तक कि दोस्तों उनके पेशाब, उनके थूकने पर भी पीला ही निकलता है। तो यह पीलिया को जड़ से ख़त्म करने की दवा है। आपको पीलिया के रोगी इसके डंठल को लें। इसमें दोस्तों इसके डंठल को आप देख सकते हैं, इसमें पत्तियां नहीं होती, इसके पत्ते ही, इसके डंठल को आपको अच्छी तरह ऊपर से जो फूल दिख रहे हैं आपको फूलों को निकाल देना है और सिर्फ डंठल ही डंठल को आपको लेना है और इसे अच्छी तरीके से पीसकर इसे छाछ में, लगभग इसे दोस्तों आपको 25 ग्राम की मात्रा में पीसें और इसे छाछ में मिलाकर इसका सेवन करें। सुबह शाम दोनों टाइम 25-25 ग्राम की मात्रा में पीसकर दोस्तों छाछ में मिलाकर पिएं। इससे पीलिया का रोग मात्र 7 दिनों के अंदर अच्छी तरीके से बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाता है। यह सर्दी जुकाम कफ के रोगी, जो सर्दी जुकाम कफ से परेशान हैं, उनके लिए यह nirui बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सर्दी जुकाम कफ के रोगी को nirui के जड़ को उखाड़ लेना है। nirui के जड़ को अच्छी तरीके से धोएं और इसका जो सफ़ेद सफ़ेद इसके नीचे से आप इसको जब इसकी जड़ को उखाड़ेंगे तो इसमें से आपको सफ़ेद सफ़ेद कंद निकलेगा। उस कंद को आपको अच्छी तरीके से धोकर उसे पीसकर इसे उबालकर इसका काढ़ा बनाएं और इस काढ़े का अगर आप मात्र 2 दिनों तक सेवन कर लेते हैं 50-50 ग्राम की मात्रा में इसके काढ़े का, तो आपको जड़ से ही सर्दी जुकाम कफ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आपको कफ को अच्छी तरीके से आपको साफ़ कर देगा। यह आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देगा। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं। आपके शरीर में कैल्शियम की कमी, यह कैल्शियम की कमी को बहुत ही आसानी से जड़ से ख़त्म कर देता है। अगर आपको कैल्शियम की कमी की वजह से आपके जोड़ों में दर्द, हड्डियों में दर्द, बदन में दर्द रहता है, आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है, तो यह कैल्शियम की कमी को बहुत ही आसानी से दूर कर देता है। आपको कैल्शियम को बढ़ाने के लिए आपको nirui की जड़ को लें, आपको nirui की जड़ को उखाड़ लें और इसे छाए में सुखाकर पीसकर इसका पाउडर बना लें। इसे आपको धोएं और छाए में सुखाकर आप इसे पतला पतला काट कर भी सुखा सकते हैं। पतला पतला काट कर सुखा दें और सुखाने के बाद आपको इसका पीस कर पाउडर कर लें और एक एक चम्मच की मात्रा में दूध में मिलाकर सेवन करें। आप देखेंगे कि आपको मात्र 2 ही 3 दिन के अंदर आपको पता चल जाएगा यह कितना ज़्यादा लाभकारी फ़ायदेमंद है। आप इसका अगर एक हफ्ते तक सेवन कर लेते हैं तो आपकी कैल्शियम की कमी एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सालों साल तक आपको कभी भी कैल्शियम की कमी होगी ही नहीं। इतना ज़्यादा पावरफुल और फ़ायदेमंद है। यह चर्म रोग के लिए, यह चर्म रोग जैसे आपको अगर बरसात के समय में सड़न हो जाती है आपके पैरों में, ज़्यादातर गांवटी इलाकों में लोगों के पानी में काम करने की वजह से पैरों में सड़न हो जाती है, उंगलियों के बीच में सड़ जाता है, तो आपको इसके हरे डंठल को दोस्तों पीस कर इसका रस मात्र सड़े हुए स्थान पर लगा दें, आसानी से ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दें। वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं अगर कोई सवाल है तो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।